नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। रेलवे ने आप सभी को एक बार फिर से खुश कर दिया है और एक फिर से गुड न्यूज़ दे दी है। बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है और कल ही का अपडेट है 10 अक्टूबर 2024 का। किया क्या है my dear, railway ने आगामी भर्तियों के कैलेंडर जारी कर दिए हैं, यानी नेक्स्ट कौन सी वैकेंसी कब आएगी इस पर पूरा उन्होंने सिनेरियो दे दिया है। लेकिन हम इस वीडियो में जो प्रेजेंट वैकेंसी चल रही है उसके बारे में भी बात करेंगे। कई बार कहा जाता है ना कि बादल मंडराते हुए देखकर घड़ा फोड़ देना अच्छी बात नहीं होती। जिन बच्चों ने इस वैकेंसी में अप्लाई कर रखा है वो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत ज़रूरी है। पहले बात करते हैं कौन सी वैकेंसी कब आ सकती है और क्या कैलेंडर जारी किया है, फिर हम बात करेंगे कि रिसेंट वैकेंसी में आपको क्या ध्यान रखना है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जनवरी से मार्च का जो पीरियड है, इस पीरियड में एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी का सिनेरियो रहेगा। कब आएगा? जो ड्राफ्ट आएगा प्रपोजल का वो जनवरी 2025 में। ध्यान रखना, प्रपोजल ड्राफ्ट बनेगा तो हो सकता है कि नोटिफिकेशन आते आते फरवरी और मार्च आ जाए। एक हमारे लिए अच्छी चीज़ जो है ना वो ये है कि ये वैकेंसी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की है। ये जो अभी चल रहा है ये तो आपका मार्च 2024 तक, 25 तक का रहेगा। तो ये 25-26 की वैकेंसियां हैं, ये मैं बता दूं आपको, ये ध्यान रखना। किसकी वैकेंसी है? 2025-26 की है। तो ये वैकेंसी अप्रैल दो, एक तरह से यूं मानो कि 31 मार्च 2026 तक का है, 1 अप्रैल 2025 से लेकर इस फाइनेंशियल ईयर की है। इसकी जो वैकेंसीज है वो तो ऐड हो चुकी थी, बाद में बढ़ा करके उन, इन्होंने दे दी थी सीटें। तो ये नए फाइनेंशियल ईयर की है। जनवरी 25 में ड्राफ्ट तैयार होगा, प्रपोजल तैयार होगा, उसमें बाद में भी टाइम लगता है। तो ये वैकेंसी कुल मिलाकर के 25-26 में कंप्लीट होने वाली वैकेंसी है, एक तो ये ध्यान रखो। और अभी चल रहा है 24, यानी अगले 2-3 साल आप ही के है, रेलवे आपको जोड़ कर रखेगा। 2026 में एग्जाम होना, ये वो 27 तक सब कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे तो इसी में लग जाएंगे। अभी जो वैकेंसी चल रही है बचे हुए इनमें लग जाएंगे। क्या क्या प्रपोजल दिया देख लो, ये थोड़ा बहुत इन्होंने लिखा है और कोई दिक्कत नहीं है। वैकेंसी जो है वो कहाँ तक की काउंट करनी है, नवंबर 2024 और 30 जून 2026। ये देखो क्या लिखा है, vacancies assessment up to. Assessment का मतलब होता है आगामी चीज़ को भी एक साथ कवर कर लेना। हमारा एक फाइनेंशियल ईयर होता है, एक असेसमेंट ईयर होता है। असेसमेंट ईयर फाइनेंशियल ईयर से हमेशा एक साल आगे का होता है।
जो ऑलरेडी इन सर्विस है वो तो समझ सकते हैं। जब हम इनकम टैक्स फाइल करते हैं उस समय एक ऑप्शन आता है फाइनेंशियल ईयर के बाद में असेसमेंट में, असेसमेंट ईयर का। जैसे अभी फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2024-25, 31 मार्च को ख़त्म होगा, तो ये जो असेसमेंट ईयर है ना ये 2025-26 कहलाता है। ये कह रहे हैं कि जून 30 जून 2026 तक की वैकेंसियां, मतलब कितने पद खाली होने वाले हैं, कितने रिटायर होने वाले हैं, या कोई नया कुछ रेलवे लाइन और ये वो जरूरत पड़ने वाली है, उन सबको मतलब पहले ही ध्यान में रखते हुए आपको ये करना है। उसके बाद में टेक्नीशियन की वैकेंसी के लिए देखो क्या करें, अप्रैल से जून में टेक्नीशियन वैकेंसी मार्च 2025, वही है, 2-3 महीने का गैप रहेगा दोनों में। ये भी 30 जून 2026 तक आपको कह रहे हैं कि असेसमेंट करना है, मतलब रेलवे बोर्ड को कह रहे हैं, आपको तो क्या कह रहे हैं। खैर मार्च 2025 कुल मिलाकर के ये 25 से 26 वाले सेशन की वैकेंसी है, अभी जो चल रहा है वो तो है ही। तो देखो सबसे पहले तो बाकी ये non technical popular NTPC cadre और लेवल 1 और वो सब है इसमें, ठीक है। एक चीज़ जिन्होंने और कहा है यहाँ पर क्या, ये देखो कह रहे हैं कि जोनल रेलवे या प्रोडक्शन यूनिट जितनी भी है ना, उनको ये सलाह दी जाती है कि अगर आपने वैकेंसी को पहले इन डेट में शामिल कर लिया है तो उसको डिडक्ट कर देना, काट देना। तो मैं दो बात यहाँ पर बोलना चाह रहा हूँ, आप सभी को ध्यान रखिएगा। जिन बच्चों ने अप्लाई किया हुआ है और अभी एग्जाम होना है, आप केवल उसी पर फोकस कीजिए। आप ये समझ लीजिए कि हम तो इसी में सेलेक्ट हो गए हैं, हमें इस कैलेंडर की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। दूसरा मैं इसका साइड इफेक्ट बताता हूँ। अगर वैकेंसी इसी तरह सीक्वेंस में आती रही, एक कंप्लीट हुई, दूसरी आई, कंप्लीट हुई और नेक्स्ट आती है, अगर ऐसा होता है तो my dear waiting नहीं आएगी। ये खैर मैं मेरा अनुभव बता रहा हूँ। वैकेंसी क्यों आती है, वेटिंग क्यों आती है? देखो वैकेंसी तब आती है, सॉरी वेटिंग तब आती है जब नई वैकेंसी डिपार्टमेंट नहीं करना चाहता या नई वैकेंसी में उनको पता है कि समय लगेगा, पूरी प्रोसेस दोहरानी पड़ेगी, हमें इतनी सीटें भी नहीं करनी, हमें कम ही सीटें चाहिए, तो उस भर्ती की वेटिंग लिस्ट आती है, अदरवाइज वेटिंग लिस्ट नहीं आती। अब हमें पता है रेलवे की वेटिंग तो 4-4 5-5 साल तक आया करती थी, इसीलिए आती थी कि नई भर्तियाँ 4-5 साल बाद ही आती थी, एक वैकेंसी कंप्लीट होने में 2-2 साल लगते थे। अब ये कह रहे हैं कि हम सारा काम टाइम पर करेंगे, तो फिर मुझे ऐसा लग रहा है, खैर आपका क्या मानना है हमें ज़रूर बताइए। और दूसरा मैं तो चाहता हूँ कि वेटिंग अगर आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन ऐसा मुझे लग रहा है कि फिर वेटिंग नहीं आएगी क्योंकि नई भर्ती तो आने वाली होगी, एक कंप्लीट नहीं होगी उससे पहले दूसरी का टाइम आ जाएगा उसके ऊपर की बस नया विज्ञापन जारी करो।
इसलिए अब रिस्क नहीं लेनी है, थोड़ी अच्छे से मेहनत करो। अगर मेन लिस्ट में आए तो ही सिलेक्शन होगा, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। पहले तो ये होता था कि भर्ती को भूल ही गए थे, कोई और काम लगे हुए, अचानक ज्वाइनिंग लेटर आया करता था घर पे। देखो ये जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ केवल उन्हीं बच्चों के लिए जो बोल रहा हूँ जो हमें सुनते हैं अच्छे से, हमारे साथ पूरी तरह से कनेक्टेड है। अगर कोई नया बच्चा इस वीडियो पर क्लिक करके आया तो हो सकता है कि वो हमारी बातों से सहमति ना हो। तो मैं कई बार एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता आया हूँ। 2019 वाली भर्ती में, अभी 2023 में बच्चे लगे हैं, तो ये हुआ भी है। लेकिन इस बार जो है अगर ऐसे सीक्वेंसली वैकेंसीज आती रही तो ये मानकर चलना वेटिंग की रिस्क बढ़ जाएगी और वेटिंग नहीं निकलने वाली है। आपको क्या लगता है आप हमें ज़रूर बताइए। बाकी सब कैडर का भी देखो, 30/9/2026 तक एनटीपीसी का निकालने का बोल रहे हैं जो ग्रेजुएट लेवल की है। एनटीपीसी लेवल 2 और लेवल 3 यूजी वालों के लिए, यानी अंडर ग्रेजुएशन वालों के लिए, और JEN junior engineer, depot maintenance superintendent, इन सब के लिए, और फिर पैरामेडिकल कैटेगरीज जून 2025। कुल मिलाकर के नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो रहा है। जिन बच्चों ने लेटेस्ट अभी आईटीआई की है उनके लिए तो ये शानदार, मैं कहूँगा ग्रेट अपॉर्चुनिटी आने वाली है। हाँ, एक चीज़ और, इस बार की तुलना में सीटें ध्यान रखना आधी भी नहीं आएगी, ये आप पहले ही माइंड कर लेना और अपने आप को एक मतलब कहते हैं ना प्रिपेयर करना है। अब जो रिसेंटली सीटें चल रही है, सीटें बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि हर साल जब वैकेंसी जाती है तो आपको भी पता है पंद्रह पंद्रह हज़ार सीटें नहीं आएगी। तो कंटिन्यूटी बनाओ और इसी पर फोकस करो। अभी आपका आईटीआई वालों के लिए दो मौके, एएलपी और टेक्नीशियन, इनका एग्ज़ाम डेट संभावित कैलेंडर आ चुका है, प्रॉपर पॉइंट टू पॉइंट जल्दी ही आने वाला है, उस पर भी हम आपको डिस्कशन वीडियो प्रोवाइड करवा देंगे। अभी के लिए बस इतना ही था, बहुत धन्यवाद।